Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं अलीशा और आज मैं आपको एक और मल्टीपर्पज़ organiser सिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको लेना है 12 बाय 9.5 इंचेस के दो क्विल्टेड पीसेस और दो प्लेन पीसेस। इसी के साथ अब हमें लेना है 32.5 बाय 4.5 इंचेस का एक क्विल्टेड पीस और एक प्लेन पीस। अब लेना है 11 बाय 6 इंचेस का एक क्विल्टेड पीस और एक प्लेन पीस। मैंने यहाँ पर अपना मेन पीस लिया और ये जो बैक का मेजरमेंट है ना वो इसके हिसाब से लिया है और उसके बाद ये जो साइड्स का मेजरमेंट है वो ये है। तो अब आपको क्या करना है, जो साइड्स का क्विल्टेड पीस लिया है ना उसमें हमें 32.5 इंचेस का ज़िप अटैच करना है। तो पहले ज़िप को इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे और प्लेन पीस को उल्टा करके रखकर हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। और अब हम इसके ऊपर प्रेस्टीज भी दे देंगे। इसी के साथ अब यहाँ पर तीनों तरफ से इस क्विल्टेड पीस को इस प्लेन पीस के साथ जोड़ देंगे। तो इसको जोड़ने के बाद अब हम अपना ये क्विल्टेड पीस लेंगे, इसको ऐसे उल्टा करके रखेंगे और उसके बाद प्लेन पीस इसके नीचे रखेंगे सीधा करके और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद इसको ऐसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद यहाँ से अब हम इसको ऐसे करके फोल्ड करके ना अब हम इसके ऊपर ऐसे करके रखेंगे और प्लेन पीस को भी इसके ऊपर रखेंगे ऐसे फोल्ड करके और उसके बाद इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको ऐसे करके सीधा कर लेंगे। सीधा कर देने के बाद अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा वाला जो पार्ट है ना वो कट कर लेंगे। अब हम दोनों साइड से इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। अब हम दोनों साइड्स में इसके ऊपर प्रेस्टीज लगा देंगे। अब यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से प्रेस्टीज लगा दी है। अब हम इसको ऐसे करके फोल्ड करेंगे और जोड़ को जोड़ के साथ मिलाते हुए यहाँ पर हम मार्क करेंगे ऊपर में और नीचे में, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसके बाद इस पीस को भी ऐसे करके फोल्ड करेंगे, ये जो मेन फैब्रिक है हमारा उसको, और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। अब हमें दोनों के नीचे वाले भाग को आपस में मिलाते हुए ऐसे मार्क को मार्क के साथ मिलाते हुए हमें इसके ऊपर पूरा सिलाई लगा देनी है।
अब इसको सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर मैंने लिया है हैंडल, जिसका मेजरमेंट होगा 14 इंचेस। अब आपको क्या करना है, यहाँ से 1.5 इंचेस के ऊपर दोनों साइड्स में मार्क करना है हैंडल के। उसके बाद यहाँ पर इसको ऐसे फोल्ड करके ना मिडल में मार्क लगाकर दोनों हैंडल्स को हम अटैच कर लेंगे। यहाँ पर ना दोनों में हमें एक क्रॉस सा बनाना है ताकि ये एकदम मजबूती से अटैच हो जाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्रॉस सा बना लिया। अब इसके बाद ये देखिए यहाँ पर मैंने ये वाला पार्ट जोड़ लिया था। अब इसके बाद ये सीधा वाला पार्ट है, ये भी मैं इसके ऊपर जोड़ दूँगी। अब हम यहाँ पर कोर अटैच कर लेंगे तो और ऊपर वाली साइड में भी कोर अटैच करेंगे और नीचे वाली साइड में भी। यहाँ पर मैं रेडीमेड कोर का इस्तेमाल करूँगी, आप चाहे तो घर में बनाकर कोर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा जो बैग है, ऑर्गेनाइज़र है, वो पूरे तरीके से रेडी हो चुका है। यहाँ पर आप इसके अंदर पैड्स रख सकते हैं, पूरा एक पैकेट आ जाता है पैड का, नहीं तो आप इसके अंदर अंडरगारमेंट्स भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.